सो हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरी नई वीडियो में। सोचिए अगर कि आपको Current affairs के लिए रट्टा ना मारना पड़े, सिर्फ लॉजिक लगाएं और आपके क्वेश्चन सॉल्व हो जाएं। आपको Current affairs के लिए हर रोज़ दो दो तीन तीन घंटे newspaper पर वेस्ट ना करने पड़े। आपको कहीं से सिर्फ दस मिनट की एक वीडियो मिले और आपके उस दिन के Current affairs सॉल्व हो जाएं। तो इन सभी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन लेकर मैं आपके पास आया हूं अपनी इस वीडियो के साथ। आज से मैं शुरू कर रहा हूं Current affairs की अपनी सीरीज़, जो कि डेली आपको एक वीडियो के रूप में मिलेगी और उस दिन के Current affairs आपके सॉल्व हो जाएंगे। तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में एंड तक। चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। तो स्टार्ट करते हैं हमारी आज की video. First question, question answer की फॉर्मेट में करेंगे। एक क्वेश्चन में आपके कई कई इंफॉर्मेशंस कवर होंगी, तो सभी इंफॉर्मेशंस को ध्यान से सुनें और इन इंफॉर्मेशंस को अपने दिमाग में बिठा लें। तो सबसे पहला क्वेश्चन सेंसस ऑफ इंडिया के रिलेटेड है। इससे रिलेटेड कुछ इंफॉर्मेशंस बैकग्राउंड में भी आपको मैं साथ-साथ में बोलूँगा, लिखूँगा यहाँ पर। आप उन इंफॉर्मेशंस पर भी पूरी तरह फोकस अपना बनाए रखें। तो first statement with respect to census of India following statements हमने कंसीडर करनी है। फर्स्ट स्टेटमेंट है the decennial census is conducted by the office of registrar general and census commissioner, ministry of statistics and programme implementation. तो ये जो डेकेडल सेंसस कंडक्ट करने की जो जिम्मेवारी है, जो इसको कंडक्ट करने का प्रोसेस है, वो रजिस्ट्रार जनरल और सेंसस कमिश्नर करता है ministry of statistics and programme implementation की तरफ से। ये इस स्टेटमेंट का कहना है, मगर एक्चुअली में जो है वो सेंसस कंडक्ट करने की जिम्मेवारी होती है रजिस्ट्रार जनरल और सेंसस कमिश्नर की, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर होता है। तो इस स्टेटमेंट में ये वाला point ministry of statistics and programme implementation गलत है, इसकी जगह पे आना था मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स, जो कि इस सेंसस को कंडक्ट करवाने का काम करती है। तो स्टेटमेंट वन जो है वो हमारी रॉन्ग है। स्टेटमेंट टू पर चलें, census is conducted under the provisions of census act 1948। तो ये हमारी इंफॉर्मेशन बिल्कुल सही है। 1948 के अंडर ही, सेंसस एक्ट 1948 के अंडर ही सेंसस को कंडक्ट किया जाता है।
हालाँकि सेंसस की जो कंडक्शन है वो आज़ादी से बहुत टाइम पहले से हो रही है, मगर आज जो सेंसस कंडक्ट किया जाता है वो 1948 के सेंसस एक्ट के अकॉर्डिंग ही किया जाता है। Third statement, under article three two forty six of the Indian constitution population census is a union subject. तो हमारी स्टेटमेंट थ्री भी बिल्कुल करेक्ट है। आर्टिकल 246 में ही लिखा हुआ है कि पॉपुलेशन सेंसस जो है वो एक यूनियन सब्जेक्ट है। ये यूनियन कॉन्स्टिट्यूशन के सेवन्थ शेड्यूल जिसमें सभी लिस्ट दी हुई हैं उसमें मेंशन्ड है। तो सेवन्थ शेड्यूल में ये मेंशन्ड है कि जो सेंसस है वो एक यूनियन सब्जेक्ट है। तो इसके बेसिस पे हमारी स्टेटमेंट टू और थ्री करेक्ट हुई। तो इसके लिए हमारा जो आंसर आना चाहिए वो आना चाहिए B. So let us see कि हमारा क्या आंसर है। तो हमारा आंसर है two and three only, B option. हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Consider the following statements. According to recent World Bank report, female labour force participation rate in India has declined from 32% in 2005 to 19% in 2022. तो इंडिया की लेबर फोर्स में, मतलब जो लोग इंडिया में जितने लोग भी काम करते हैं किसी ना किसी तरीके से किसी इकोनॉमिक एक्टिविटी में इन्वॉल्व हैं, तो वर्ल्ड बैंक ने रिपोर्ट जो दी है 2022 की, उसने कहा है कि 2005 में 32% इसमें से फीमेल्स होती थी, मींस हर 100 पर्सन्स में 32 फीमेल्स होती थी, जो कि नंबर अब कम होकर 19% पे आ गया है। हालाँकि देखने में ये लगता है कि अब फीमेल की पार्टिसिपेशन ज़्यादा होगी पहले से, मगर ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। वर्ल्ड बैंक ने यही रिपोर्ट पब्लिश की है। Second statement, female labour force participation in India only accounts for marketable employment opportunities and does not consider unpaid domestic services. Unpaid domestic services जो घर में लेडीज़ काम करती हैं, अपने घर में काम करती हैं, जिसके लिए उनको कोई पेमेंट नहीं की जाती, तो उसको इसमें काउंट नहीं किया गया है। ये female labour force participation rate में उसकी काउंटिंग नहीं होती है। तो सिर्फ मार्केटेबल एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़, जो भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं उसमें काउंट होती है। तो ये भी पॉइंट बिल्कुल सही है कि जब भी हम जीडीपी कैलकुलेट करते हैं या किसी भी तरीके से नेशनल इनकम की कैलकुलेशन होती है, उसमें ये अनपेड डोमेस्टिक सर्विसेज को काउंट नहीं किया जाता। तो दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं। तो इसका ऑप्शन का आंसर होना चाहिए C, both one and two. So let us see कि इसका क्या आंसर है, बोथ वन एंड टू।
Moving on to our next question, question number 3. Consider the following statements. A key central policy to source solar power is facilitating the establishment of small solar power project, as large solar parks usually translate to higher per unit production cost. तो सेंट्रल पॉलिसी जो है सोलर पावर के रिगार्डिंग, वो, अ, पॉलिसी कहती है कि इस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग वो कहती है कि छोटे सोलर पावर प्रोजेक्ट जो हैं वो ज़्यादा फीजिबल हैं, क्योंकि जो बड़े सोलर पावर प्रोजेक्ट होते हैं उनमें पर यूनिट की प्रोडक्शन कॉस्ट, मतलब एक यूनिट बिजली बनाने की प्रोडक्शन कॉस्ट ज़्यादा आती है। मगर ये वाली स्टेटमेंट गलत है। ये कहती है इसके बिल्कुल ऑपोजिट कि लार्ज सोलर पावर पा-, सोलर पार्क्स जो हैं वो ज़्यादा फीजिबल हैं, वहाँ पर एक यूनिट बिजली बनाने का खर्च काफ़ी कम आता है छोटे सोलर पावर प्रोजेक्ट से। तो हमें ज़्यादा लार्ज सोलर पावर प्रोजेक्ट्स को लगाने की ज़रूरत है as compare to small solar power project. तो हमारी जो फर्स्ट स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट है। Domestic manufacturing capacities in solar sector match the present potential demand for solar power in the country. तो डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटीज़ मतलब जो सोलर पैनल बनते हैं, इससे रिलेटेड पार्ट्स बनते हैं, इनको इम्प्लीमेंट करने के लिए, इनको लगाने के लिए जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो हमारी डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी से पूरी हो रही है। मतलब इंडिया में हम उतने सोलर पैनल या उतना सामान जनरेट कर रहे हैं जितने की इंडिया में खपत है। मगर ये वाली भी स्टेटमेंट गलत है। हमें बहुत सारा सामान सोलर पावर से रिलेटेड या सोलर पैनल से रिलेटेड बाहर से मंगवाना पड़ता है। तो हमारे लिए दोनों ही स्टेटमेंट्स रॉन्ग हैं। इसकी ऑप्शन आएगी हमारे पास डी, नीदर वन नोर टू। तो चेक करते हैं कि इसका आंसर क्या है, neither one nor two. Fourth question है कैपिटल एक्सपेंडिचर, ये economy से रिलेटेड है question. Capital expenditure is the money spend by government, includes which of the following. क्या-क्या चीज़ें कैपिटल एक्सपेंडिचर में आती हैं? तो सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि कैपिटल एक्सपेंडिचर में आता क्या है। कैपिटल एक्सपेंडिचर में इन्वेस्टमेंट होती है, डेवलपमेंट स्पेंडिंग होती है, मतलब डेवलपमेंट के लिए जो भी गवर्नमेंट स्पेंड करती है उस सबको हम इंक्लूड करते हैं कैपिटल एक्सपेंडिचर में। तो जो भी डेवलपमेंट के लिए स्पेंडिंग है वो सारा कैपिटल एक्सपेंडिचर में होगा।
इसके जो बेनिफिट्स हैं वो कई सालों तक फ्यूचर में हमें मिलते रहते हैं। इसके अलावा इसमें क्या कुछ इंक्लूडेड है वो अब हम ऑप्शंस में देखते हैं। Acquiring fixed and intangible assets, yes ये है included. Upgrading of existing asset, yes ये भी है included. Repairing an existing asset, ये भी इंक्लूडेड है। रीपेमेंट ऑफ लोन, ये भी इंक्लूडेड है। Interest payment on past डेप्ट, इसे डेट सर्विसिंग भी कहते हैं। जो ये डेट सर्विसिंग है ये इसमें इंक्लूडेड नहीं है। तो कैपिटल एक्सपेंडिचर में कौन-कौन सी चीज़ें इंक्लूडेड हैं? पहली चार चीज़ें इंक्लूडेड हैं, इंटरेस्ट पेमेंट इंक्लूडेड नहीं है, रीपेमेंट ऑफ लोन जो है वो इंक्लूडेड है। कैपिटल एक्सपेंडिचर में फ्यूचर के लिए असेट्स क्रिएट किए जाते हैं, जबकि इसके ऑपोजिट जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होता है, रेवेन्यू वाला एक्सपेंडिचर, इसमें कोई भी असेट क्रिएट नहीं किया जाता, ये सिर्फ एक लायबिलिटी होती है। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में मैं आपकी नॉलेज के लिए बता दूँ, इसमें सैलरीज इंक्लूड होती हैं, इंटरेस्ट पेमेंट्स इंक्लूड होते हैं, इसमें सब्सिडीज़, पेंशन, ये सब कुछ इंक्लूड होता है। तो हम कह सकते हैं कि कैपिटल एक्सपेंडिचर में इन पाँचों टर्म्स में से पहली चार टर्म्स इंक्लूडेड हैं और इसकी ऑप्शन आएगी हमारे पास सी। तो चेक करते हैं कि कौन सी ऑप्शन आएगी, C option one two three and four only. Fifth question, आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है आज के Current affairs में से। Consider the following statement regarding the foreign reserve of India. तो ये क्वेश्चन भी जो है हमारे पास उसी में से आया है, economy वाले पॉइंट ऑफ व्यू में से। Foreign exchange reserves are assets held on reserve by central bank in foreign currency which can include bond, T bills and government security. T bill means treasury bills. तो ये जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व होते हैं ये सेंट्रल बैंक इनको मेंटेन करके रखता है, फॉरेन करेंसी की फॉर्म में मेंटेन करता है। इसमें बॉन्ड्स भी हो सकते हैं, ट्रेजरी बिल भी हो सकते हैं और गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ भी हो सकती हैं। इंडिया में ये काम आरबीआई करता है, जिसका काम है फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व को मेंटेन करके रखना। तो ये वाली स्टेटमेंट भी हमारी करेक्ट है। तो इसके बारे में ये भी पूछा जा सकता है कि इंडिया में ये काम कौन करता है, आरबीआई इंडिया में ये काम करता है। इंडिया का जो फॉरेन रिजर्व है उसमें foreign currency asset, gold reserve, special drawing rights and reserve position with IMF जो है वो इंक्लूडेड हैं। ये ऑप्शन भी हमारी बिल्कुल करेक्ट है, ये एक फैक्चुअल पॉइंट है, इसको हमें याद ही करना पड़ता है कि इसमें इंडिया के फॉरेन रिजर्व में, फॉरेक्स रिजर्व में क्या कुछ इंक्लूडेड है। इसमें हमारे पास कितनी फॉरेन करेंसी है, कितना गोल्ड है, कितने एस डी आर है, स्पेशल ड्राइंग राइट्स मतलब जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस बनी हुई हैं उनमें से हमारे पास कितना पैसा निकालने के राइट अवेलेबल हैं और आईएमएफ के पास हमारा कितना रिजर्व है। तो इन सभी को इंक्लूड किया जाता है। ये ऑप्शन भी हमारी करेक्ट है। एसडीआर जो है वो एक इंटरनेशनल करेंसी है created by IMF in 1969 to supplement its member countries official reserve. No, ये ऑप्शन करेक्ट नहीं है। ये एसडीआर जो है ये एक इंटरनेशनल रिजर्व असेट है, ये कोई करेंसी नहीं है जो कि आईएमएफ ने क्रिएट की हो। ये एक इंटरनेशनल रिजर्व असेट है, क्रिएट आईएमएफ ने ही किया था 1969 में, इसके मेंबर कंट्रीज़ को के ऑफिशियल रिजर्व्स को सप्लीमेंट करने के लिए। तो हम क्या कह सकते हैं कि ये कोई करेंसी नहीं है, ये सिर्फ एक स्पेशल असेट है और इसके लिए आईएमएफ पर कोई क्लेम नहीं किया जा सकता। तो इसकी ऑप्शन कौन-कौन सी करेक्ट है? ऑप्शन वन एंड टू। तो लेट अस चेक कि कौन सी ऑप्शन इसकी करेक्ट है, वन एंड टू ओनली। ऐसी और करंट अफेयर न्यूज़ के लिए आप डेली मेरी current affair channel YouTube channel को विजिट करते रहिए। Current affairs पढ़ना एक इंटरेस्टिंग काम होगा, इसमें कोई रट्टा नहीं, सिर्फ लॉजिक से आप कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। डेली चार पांच कंसेप्ट्स जो उस दिन के न्यूज़ में हैं वो हम डिस्कस करेंगे in the form of questions. कुछ उसके साथ मिलती हुई एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन आपकी स्टडी को और भी बेहतर बनाएगी। Thanks for.